नमस्कार छात्रों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Dear Learners पर। और जैसा कि आप सभी जानते हैं, आप पढ़ते हैं मेरे साथ यानी शशांक तिवारी के साथ Hindi का सेक्शन आपके चैनल में और सीडीपी का सेक्शन। तो अभी मैं कुछ दिन आगामी परीक्षाओं को, को मद्दे मद्देनज़र रखते हुए मैं आपको Hindi का सेक्शन करा रहा हूँ। बीच बीच में मैं सीडीपी का भी सेक्शन, जैसे कि मैंने मान लीजिए चार से पाँच क्लासें Hindi कराई, तो मैं चार से पाँच क्लासें आपको किसकी सीडीपी की भी कराते जाऊँगा, ताकि बैलेंस बना रहे, एक संतुलन बना रहे, दोनों चीज़ें आपको समझ में आती रहें। ठीक है, देखिए पिछली क्लास में जो है मैंने आपको संधि पूरी की, संधि पढ़ाई। आप सबने संधि के बारे में बहुत ही बेहतर तरीके से जाना बच्चों। और आज मैं आपके सामने टॉपिक टॉपिक शुरू करने जा रहा हूँ समास। समास क्या है, कैसे है, इन इसके बारे में बहुत ही विस्तृत चर्चा करने वाले हैं। आप जैसे कि आपने संधि में भी देखा है कि मैं एक आध क्लास तो सिर्फ इंट्रोडक्शन में ही ले जाता हूँ, ताकि आपको उस शब्द का मतलब, उस शब्द की थीम, उस शब्द का फील पता चले कि आखिर ये शब्द है क्या। तो आज की क्लास वही होने वाली है, हम समास के बारे में चर्चा करेंगे, आखिर समास क्या है, हाँ ये काम कैसे करता है किसी वाक्य में। शब्द निर्माण की चार विधियां होती हैं, संधि, समास, उपसर्ग और प्रत्यय। वो ये उसके शब्द निर्माण की दूसरी विधि है। सबसे तो हम दूसरी विधि में चर्चा करेंगे। चलिए तो बात करते हैं समास की। पहले बच्चे अगर समास की बात करें तो अगर हम समास में देखें तो इसका अगर संधि विच्छेद देखेंगे आप, या आप ये देखें ये किन किन शब्दों से मिलकर बनता है, तो आप देखेंगे ये दो शब्दों से मिलकर बनता है, समधन आस। किससे मिलकर बनता है? तो आप कहेंगे मिल मिलकर के बनता है समधन आस। सम का मतलब होता है समान और आस का मतलब होता है बिठाना। आस का मतलब होता है बिठाना। तो <clears throat> सम का मतलब होता है समान और आस का मतलब होता है सम में देखो समान तो है, लेकिन यहाँ पर समान से अर्थ ना लेकर के अगर आप पास से अर्थ लें तो ज़्यादा उचित रहेगा। तो सम का मतलब होता है पास और आस का मतलब होता है बिठाना। इसका मतलब है किन्हीं दो शब्दों को, किन्हीं दो पदों को आसपास बिठाना। आसपास बिठाना, कब आसपास बिठाना? उनके बीच की विभक्ति चिन्हों का लोप करके आसपास बिठाने को ही हम समास कहते हैं। बच्चे समझने के लिए थोड़ा सा आपको दिमाग लगाना पड़ेगा। देखिए मैंने क्या कहा है, क्या आपने समझा है। देखिए सम का मतलब हो गया पास और बिठाना, आस का मतलब हो गया बिठाना। इसका मतलब है कि इन्हीं दो पदों को, जैसे देख लीजिए, ये देखो जैसे लिखा हुआ है रेल पर चलने वाली गाड़ी। ये देखो लिखा हुआ है, ये देखो एग्जाम्पल लिखा हुआ है, रेल पर चलने वाली गाड़ी। अब प्यारे बच्चे आपसे अगर कह दिया जाए कि इसका आप क्या करो, इसका आप समास करके दिखाओ। अब आप क्या करोगे, रेल पर चलने वाली में गाड़ी में अगर आपको समास करना है तो यहाँ पर जाइए, सम का मतलब पास और आस का मतलब बिठाना। इसका मतलब है किन्हीं दो पदों को आसपास बिठाना। तो आप जानते हैं रेल पर चलने वाली गाड़ी को आप कहते हैं रेल गाड़ी। अब देखिए रेल देखिए ये लिखा हुआ है और गाड़ी ये लिखा हुआ है, इस गाड़ी लिखा हुआ है ये, और इसके बीच में शब्द कितने हैं, पर चलने वाली। तो मैंने यही बात कही है मेरे बच्चों, ध्यान से समझिए, दो शब्दों को आस पास बिठाना या पास पास बिठाना। देखो ये रेल और गाड़ी को मैंने पास पास बिठा दिया, लेकिन उनके बीच की विभक्ति चिन्ह या पदों का लोप करके दो पदों को पास पास बिठाना ही क्या कहलाता है, समास कहलाता है। समास मतलब पास पास बिठाना, समधन आस, आस का मतलब बिठाना और सम का मतलब पास। तो पास पास बिठाना कब का, कैसे पास पास बिठाना, उनके बीच के विभक्ति चिन्ह, विभक्ति चिन्ह क्या है, पर है, या उनके बीच के विभक्ति चिन्ह या पदों का लोप करके उनको आसपास बिठाने को ही हम क्या कहते हैं प्यारे बच्चे, तो हम कहते हैं समास कहते हैं। <coughs> बताओ बात समझ में आई कि नहीं आई? तो अगर हम इसकी परिभाषा लिखने की कोशिश करें, देखिए अगर हम इसकी परिभाषा लिखने की कोशिश करें प्यारे बच्चे, तो हम परिभाषा में क्या लिखेंगे, किन्हीं दो पदों लिखेंगे, किन्हीं दो पदों के मध्य की विभक्ति चिन्ह या विभक्ति, या तो विभक्ति चिन्ह या पदों का लोप। लोप का मतलब क्या होता है, लोप का मतलब होता है जो उसके अंदर अंडरस्टूड रहे, जो उसके अंदर छिपा रहे, लोप। जैसे आपने लुका लुका छिपी सुना होगा बचपन में, आप लोग लुका छिपी देखते थे, तो वही लुका छिपी में लोप का मतलब है छिपा देना, हमेशा के लिए गायब नहीं कर देना, छिपा देना, और जब उसका विग्रह करें तो वो सामने आ जाए। पदों का लोप करके किन्हीं दो पदों के मध्य विभक्ति चिन्हों या उस उनके बीच लिखे हुए पदों का लोप करके दोनों पदों को दोनों पदों को आसपास या पास-पास, आसपास बिठाना या पास-पास बिठाना ही समास समास कहलाता है। यहाँ पर आपको परिभाषा पता चली कि किन्हीं दो पदों के मध्य, अभी देखो यहाँ पर समझना बहुत जरूरी है, किन्हीं दो पदों के मध्य लिखे हुए विभक्ति चिन्ह या पदों का लोप करके दोनों को आसपास बिठाना या दोनों को आसपास रखना ही समास कहलाता है। ये परिभाषा आप याद रखेंगे। जैसे एग्जाम्पल में इसको ले लेंगे, एग्जाम्पल में इसको ले लेंगे कि रेल पर चलने वाली गाड़ी इज इक्वल टू रेलगाड़ी, तो इसमें आपने कैसे किया है, किसे किया हुआ है। जैसे एक और ले लेते हैं, दूसरा एग्जाम्पल हमने ले लिया शरण को आगत, ऐसा क्या हो जाएगा, तो इसका हो जाएगा शरणागत। अब देखो क्या लिखा हुआ है, लिखा हुआ है शरण को आगत इज इक्वल टू शरणागत। ये क्या लिखा हुआ है, ये देखो को, तो इसके बीच में के देखो केवल विभक्ति चिन्ह को, किसका विभक्ति चिन्ह होता है प्यारे बच्चों, तो सर को विभक्ति चिन्ह होता है कर्म कारक का, कर्म कारक का कोई विभक्ति चिन्ह होता है। तो शरण को आया हुआ या शरण को आगत बराबर शरणागत। तो यहाँ पर केवल विभक्ति चिन्ह का लोप हो रहा है और यहाँ पर पदों का लोप हो रहा है, इसलिए दोनों बातें लिखाई है कि कि दो कि दो पदों के मध्य विभक्ति चिन्हों या पदों का लोप करके, देखो इसके इसके हमने विभक्ति चिन्ह का लोप कर दिया और दोनों को मैंने आसपास लिख दिया, इसको ही क्या कहते हैं, समास कहते हैं। फटाफट स्क्रीनशॉट करिए फिर आगे बढ़ा जाए। हो गया, चलो देखो आगे हटाते हैं इसको। तो ये तो हो गई बेसिक सी बात जो कि आपको जाननी बहुत ही ज़रूरी थी कि समास किया जाता है तो क्या क्यों किया जाता है और इसका मतलब क्या है। ठीक है, अब देखो बहुत बार क्या होता है बच्चे, एक छोटा सा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि समास का विलोम क्या होता है। फटाफट बच्चे, जैसे संधि का विलोम क्या होता है, अभी हमने बताया था विग्रह या विच्छेद। जैसे संधि का विलोम विच्छेद होता है, ऐसे ही बच्चे क्या करते हैं समास का विलोम लिख देते हैं विग्रह, जो कि गलत होता है। समास का जो विलोम होता है वो होता है व्यास। क्या होता है, व्यास। तो इसको भी आपको याद रखना है, छोटी सी बात है, आप अपने दिमाग में रखिए कि समास का विलोम होता है व्यास। ठीक, चलिए समास की परिभाषा आपने पढ़ ली, ये चीजें हो गई। अब आपसे पूछा जाए बताइए समास के, बताइए समास के प्रकार कितने होते हैं, इनको ही कहते हैं भेद। बताइए भेद कितने होते हैं। तो अगर कभी भी आपसे पूछा जाए समास से कितने प्रकार या कितने भेद होते हैं, तो आप बताएंगे कितने, छः। कौन कौन से, तो आप यहाँ पर नीचे लिख देंगे। पहला कौन सा होता है, तो आप लिखेंगे पहला होता है अव्ययी भाव समास। दूसरे नंबर में लिखेंगे तत्पुरुष समास।
अगला नंबर दिगु, फिर कर्मधारय समास, उसके बाद में द्वंद्व समास, फिर उसके बाद में बहुव्रीहि, बहुव्रीहि समास। ठीक है, यह है पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा और छठा। देखिए आपसे अगर पूछा गया कि समास के कितने भेद होते हैं तो प्यारे बच्चे आप बताएंगे कि समास के छह भेद होते हैं। अव्ययीभाव समास, तत्पुरुष समास, द्विगु समास, कर्मधारय समास, द्वंद्व समास और, और क्या होता है, और होता है लास्ट में बहुव्रीहि समास। ठीक है, लेकिन अगर एक देखो एक बड़ा रोचक क्वेश्चन आता है, अगर आपसे पूछा जाए बताइए पद की प्रधानता के आधार पर समास के कितने भेद होते हैं, पद की प्रधानता के आधार पर समास के कितने भेद होते हैं, तो प्यारे बच्चे आपको आंसर देना है चार। और ये जो क्वेश्चन होते हैं एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं, बार बार आपसे इस बातें पूछी जाती है, बताइए पद की प्रधानता के आधार पर कितने भेद हैं, समास के कितने भेद हैं। तो अगर सामान्यतया आपसे पूछा जाए समास के कितने भेद हैं तो आप बताएंगे छः। परंतु यहीं अगर क्वेश्चन बदल जाए और क्वेश्चन क्या हो जाए, क्वेश्चन हो जाए पद की, पद की प्रधानता के आधार पर समास के भेद। ठीक, कितने होते हैं प्यारे बच्चे? चार। इसको आपको विशेष कर याद रखना। देखिए चार कैसे होते हैं, इनमें भी आपको ध्यान देना पड़ेगा। तो पहला होता है प्रथम पद प्रधान समास। ठीक, दूसरा होता है द्वितीय पद प्रधान समास, तीसरा होता है दोनों पद प्रधान समास, और फिर चौथा और अंतिम होता है, इसको बेटा आप लोगों ने स्क्रीनशॉट कर लिया, नहीं किया तो फटाक से करिए, फिर इसको हम हटाते हैं, करिए जल्दी से। हो गया? चलिए देखिए, तो इसको मुझे इधर कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, चलिए स्क्रीनशॉट फटाफट कर लें आप लोग।
जो अगला है उसको यहीं पर लिख देते हैं, इधर लिख लेते हैं। जो अगला है उसको कहते हैं, उसको कहते हैं कोई पद प्रधान नहीं, या इसका दूसरा नाम होता है अन्य पद प्रधान समास। अब यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि हमने आपको चार प्रकार के समास बता दिए प्यारे बच्चों। कौन कौन से हमने बता दिए? पद की प्रधानता के आधार पर, पद की प्रधानता के आधार पर समास के चार भाग, प्रथम पद प्रधान समास, द्वितीय पद प्रधान समास, दोनों पद प्रधान समास और कोई पद प्रधान नहीं है, अन्य पद प्रधान समास। ठीक है, तो अब हमारे पास जो समास हैं वो तो हमारे पास छह ही प्रकार के हैं। कौन कौन से? तो हमने अभी आपको लिखाया कि अव्ययी भाव होता है, समास हमारे पास छह ही हैं। फिर हमारे पास है तत्पुरुष, फिर हमारे पास है कर्मधारय, फिर है द्विगु, फिर है द्वंद्व, फिर है बहुव्रीहि। ठीक है, फिर है बहुव्रीहि। तो अब इन छह प्रकार के समास को आपको इसमें ही तो सेट करना होता है। देखिए, जब जब समास की जब उत्पत्ति हुई थी तब ये छह प्रकार के समास नहीं हुआ करते थे। जब समास की उत्पत्ति हुई प्यारे बच्चों तो ये छह प्रकार के समास नहीं हुआ करते थे, बल्कि ये चार प्रकार के ही समास हमारी Hindi भाषा में शामिल थे और Hindi भाषा में पढ़े जाते रहे हैं। समास का जो जो आधार माना जाता था वो पद की प्रधानता को माना जाता था, परंतु जैसे जैसे आगे Hindi आगे बढ़ती गई, हमें आवश्यकताएं बढ़ती गई, वैसे वैसे हमने अपने इन चीज़ों को क्या किया, सुधार लिया। और जो प्रथम पद समास है इसमें आता है अव्ययी भाव, परंतु जो द्वितीय पद प्रधान समास है इसमें सबसे पहले केवल और केवल एक ही समास हुआ करता है जिसको कहते हैं तत्पुरुष समास। इसको आप कहते हैं तत्पुरुष, तत्पुरुष समास। और कहते हैं कि जब तत्पुरुष समास द्वितीय पद प्रधान होता है, जब द्वितीय जब द्वितीय पद प्रधान तत्पुरुष समास का भार बढ़ना शुरू हो गया, इसमें बहुत सारी वैरायटी आनी शुरू हो गई, तब इनके व्याकरणाचार्यों ने दो भाग और कर दिए, जिनको आप जानते हैं द्विगु समास और कर्मधारय समास के नाम से। तो ये बात हमेशा याद रखिएगा कि द्विगु समास और कर्मधारय समास की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? तो प्यारे बच्चे वो हुई है द्विगु समास से, सॉरी वो हुई है तत्पुरुष समास से। तत्पुरुष समास से द्विगु समास और कर्मधारय समास की उत्पत्ति हुई है। तो ये दोनों समास भी कैसे होते हैं? द्वितीय पद प्रधान समास होते हैं। जब अभी हम आपको आगे समास की जब चर्चा करेंगे, जब समास का विस्तार करेंगे, तो आपको ये बातें बहुत ही क्लियरली समझ में आएंगी कि आखिरकार तत्पुरुष के भाग कैसे बने। और अगर दोनों पद प्रधान की बात करें तो ये प्यारे बच्चे होता है द्वंद्व समास। ठीक है, तो हमारे पांच तो यहाँ पर आ गए। अब अन्य पद में एक ही बचता है जिसको आप कहते हैं बहुव्रीहि, बहुव्रीहि समास। ये बात आप फटाफट नोट करिए। फिर एक बहुत ही महत्वपूर्ण आपको बात बताते हैं कि ये जो बार बार जो बात हो रही है प्रथम पद प्रधान द्वितीय, असल ये पद की प्रधानता होती क्या चीज़ है, पद कैसे प्रधान होता है, ये, ये क्या बात है, ये पद की प्रधानता बात क्या है, इसको हमें आज देखना होगा। आपने अभी तक ये नहीं पढ़ा होगा कि पद की प्रधानता क्या होती है। आज मैं आपको दिखाऊंगा और पढ़ाऊंगा भी कि पद की प्रधानता आखिर कहते किसको हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं, आपके पास में सामान्यतः पूछा जाए समास कितने प्रकार के, तो आप कहेंगे छः। आपसे पूछा जाए पद की प्रधानता के आधार पर समास के कितने भाग, तो आप कहेंगे चार। चार में कौन कौन? प्रथम पद प्रधान, द्वितीय पद प्रधान, तृतीय दोनों पद प्रधान और अन्य पद प्रधान। प्रथम पद प्रधान समास में कौन आएगा? अव्ययी भाव। द्वितीय पद में कौन आएगा? तत्पुरुष, द्विगु और कर्मधारय। दोनों पद में द्वंद्व समास और अन्य पद में बहुव्रीहि समास आएगा। इतनी सी बात है, फटाफट इसको नोट करें। नोट किया प्यारे बच्चों, हटा दिया जाए। देखिए अब आज आप ये समझेंगे कि आखिर ये पद की प्रधानता होती कैसे है, हम कब जानते हैं कि ये पद प्रधान है, ये पद प्रधान नहीं है, क्या है इसका माजरा क्या है, ये बात आज अभी आप समझेंगे और आज के बाद आप जीवन में कभी इसको भूलेंगे नहीं कि पद की प्रधानता क्या होती है। और जब प्यारे बच्चे आपको बेस क्लियर हो जाता है किसी भी चीज़ का, तो आपको पढ़ने, समझने और लिखने में बेहद आसानी होती है। कभी-कभी क्या होगा कि जब आप पद की प्रधानता समझ लेंगे तो आप किसी भी समास में बिना समास की परिभाषा जाने, बिना रटे आप बता सकते हैं कि ये द्वितीय पद प्रधान समास है तो कौन सा समास होगा। देखिए यहाँ पर बात अब होने वाली है पद की प्रधानता की। देखिए पद की प्रधानता क्या होती है। जैसे कि मान लो हमने एक लिख दिया, अब अव्ययीभाव समास का हम लेते हैं, हमने लिख दिया यथाशक्ति। आप सब जानते हैं कि यथाशक्ति जो है ये अव्ययी भाव समास का नहीं जानते तो याद रखिए कि अव्ययी भाव समास और अव्ययी भाव समास कौन सा पद प्रधान है, तो आप कहेंगे सर जी अव्ययी भाव समास है, ये प्रथम पद समास, प्रथम पद प्रधान समास है। बेटा देखिए, जैसा कि मैंने संधि में आपको बताया था कि संधि सिर्फ उन्हीं दो शब्दों के बीच में होती है जिनका कुछ न कुछ सार्थक मतलब होता है, जिनका कुछ न कुछ सार्थक अर्थ होता है, उन्हीं के बीच में समास होती है। आज मैं फिर से वही बात कह रहा हूँ कि जो समास, जो संधि तो उनके बीच में होती थी, जो समास होता है वो भी दो सार्थक शब्दों के बीच में होता है। जो ऐसे दो शब्द जिनका स्वतंत्र अस्तित्व इस प्रकृति में है, सिर्फ उन्हीं के बीच में ही समास हो सकता है कि इन्हीं दो फालतू के शब्दों के बीच में समास नहीं होता है। तो मतलब यथा का कुछ मतलब है और शक्ति का कोई मतलब है। अब देखिए प्रधान का मतलब होता है, जैसे ग्राम प्रधान होता है, या हम कहते हैं पीएम मोदी हैं, वो प्रधानमंत्री हैं, वो प्रधानमंत्री के पद से नहीं हटेंगे, उनके, उनका मंत्रिमंडल चाहे जितनी बार भी बदल जाए। ऐसे यहाँ पर भी होता है, अगर ये प्रथम पद प्रधान है तो इसको कुछ नहीं होगा, ये जो प्रधान नहीं है ये बार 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 बदलता है। जैसे देखो यथाशक्ति, यथा वहीं पर रहेगा, यथाक्रम, यथानुसार, यथार्थ। इसका मतलब आप ये देख रहे हैं कि जो यथा है, यथा ये कैसा हो रहा है, बिल्कुल फिक्स है। इसका मतलब है ये प्रथम पद प्रधान है बेटा। अगर ये प्रथम पद प्रधान ना होता तो यहाँ पर ये फिक्स ना हुआ होता, ये हट जाता, ये कट जाता, या ये कमजोर हो जाता। बार बार ये यथा, देखो यथा ने अपनी जगह कभी नहीं छोड़ी, यहाँ पर भी यथा था, यहाँ पर भी यथा है, यहाँ पर भी यथा है, यहाँ पर भी यथा है। बल्कि द्वितीय पद जो प्रधान नहीं था, अप्रधान था, वो अपने बार बार बदलता रहता है, बार बार बदलता रहता है। समझे कि नहीं समझे? सर बिल्कुल समझे। अब देखो बात करें द्वितीय पद की, जैसे कि आप पढ़ते हैं द्वितीय, जैसे कि आप तत्पुरुष में आप एक उदाहरण पढ़ते हैं जिसे अभी हमने लिखाया था रेल गाड़ी, ठीक। अब रेलगाड़ी ये होता है तत्पुरुष समास का उदाहरण। तत्पुरुष समास में क्या होता है, द्वितीय पद प्रधान होता है। जो गाड़ी है ये देखो द्वितीय पद प्रधान हो गया। अब रेलगाड़ी, तो भैया जब द्वितीय पद प्रधान है तो गाड़ी तो वही रहेगा, हो जाएगा घोड़ा गाड़ी, फिर आगे क्या हो जाएगा मोटर गाड़ी, फिर क्या हो जाएगा भैंसा गाड़ी, क्या हो जाएगा भैंसा गाड़ी। अब देखो यहाँ पर आप ये देख रहे होंगे प्यारे बच्चे कि गाड़ी को कुछ नहीं हो रहा है, गाड़ी देखो अपनी जगह पे गाड़ी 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 कैसा है, फिक्स है। परंतु जो अप्रधान होता है, तो इससे ये बात समझ में आती है प्यारे बच्चे कि जो प्रधान होता है वो अपनी जगह पर एक जैसा रहता है हमेशा और हमेशा स्ट्रिक्ट रहता है, अपनी जगह पर टिका रहता है। परंतु जो अप्रधान होते हैं वो क्या होते हैं, बार बार बदलते जाते हैं, बार बार बदल। तो ये होता है पद की प्रधानता। पद की प्रधानता का मतलब ये होता है प्यारे बच्चे कि अगर कोई पद कहीं किसी भी समाज में अगर प्रधान है तो आप कितने भी परिवर्तन करिए पर उस पद में कोई भी आप परिवर्तन नहीं कर सकते, या कहते हैं कि वो पद हमेशा अपनी जगह पर यथावत रहता है, फिक्स रहता है, तो उसे उस पद की प्रधानता को कहा जाता है। अब हमने तीसरा आपको बताया कि दोनों पद प्रधान, दोनों पद प्रधान काय में होते हैं, तो वो प्यारे बच्चे होते हैं द्वंद्व समास में, ठीक है। तो मान लो हमने लिख दिया द्वंद्व समास का उदाहरण लिख दिया लव कुश। तो यहाँ पर आप ये देख रहे होंगे कि जो लव है वो अलग बॉडी है, उसमें अलग जान है, जो कुश है वो अलग शरीर है, अलग जान है। तो ना तो यहाँ पर आप कुश को फिक्स करके लव को बदल सकते हैं, ना ही आप लव को फिक्स करके कुश को बदल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर दोनों प्रधान हैं, यहाँ पर कोई अप्रधान नहीं है, ये दोनों पद प्रधान समास है। जैसे कि हम लिख दें लाभ हानि, अपने आप में दोनों प्रधान है, अलग अलग शब्द हैं, आप किसी को भी बदल नहीं सकते हैं, किसी को भी हटा नहीं सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे यहाँ पर तो बन रहा था कि गाड़ी फिक्स किया, घोड़ा गाड़ी, मोटर गाड़ी, भैंसा गाड़ी, लेकिन यहाँ पर आप नहीं कर सकते, ये नहीं कह सकते लव राम लव नहीं, लव कुश ही होगा और लाभ हानि ही होगा, क्योंकि दोनों पद यहाँ पर प्रधान है, इसलिए आप किसी भी को बदल नहीं सकते, इसलिए दोनों पद प्रधान समास है। फिर जो अगला आपने पढ़ा, आपने पढ़ा आपने पढ़ा अन्य पद प्रधान। अन्य पद प्रधान कैसे होता है, देखिए जैसे कि हमने एक लिख दिया, हमने लिखा गजानन। देखो गजानन, अगर गजानन का हम करने जाएं, अगर हम गजानन का समास विग्रह प्यारे बच्चे करने जाएं तो हो जाएगा गज के समान मुख वाले। गजानन मतलब गज यानी हाथी के समान मुख वाले। अब बताओ जब हम हाथी के समान इसका विग्रह कर देता हूं, देखिएगा, हाथी के समान मुख वाले। अब देखिए जैसे ही बात होती है गजानन की या हाथी के समान मुख वाले, तो आपके जहन में क्या आता है? आपके जहन में आता है कि सर जी ये तो गणेश जी को कहा जाता है। तो ना तो यहाँ पर हाथी यानी गज प्रधान है, ना ही आनन मीन्स मुख प्रधान है, बल्कि प्रधान क्या है? गणेश जी। बल्कि जब ये विच्छेद करते हैं, विग्रह करते हैं, तो आपके जहन में आता है गणेश जी या गणेश भगवान। और जब हमेशा याद रखना, जैसे यहाँ पर क्या भैंसा गाड़ी में कोई आप कोई एक स्पेसिफिक शब्द कह सकते हैं क्या? आप कहेंगे वह गाड़ी जिसको भैंसा खींचता है या भैंसे से खींचे जाने वाली गाड़ी, बात खत्म हो गई, भैंसा गाड़ी हो गया। लेकिन यहाँ पर आपने कहा हाथी के समान मुख वाले, इसका मतलब है गणेश। तो ना तो यहाँ पर हाथी प्रधान है, ना ही यहाँ पर आनन माने मुख प्रधान है, बल्कि प्रधान क्या है, गणेश जी। तो ऐसे वाक्यों में जहाँ दोनों में कुछ प्रधान ना हो बल्कि कोई अन्य पद प्रधान हो, तो ये गणेश क्या है, कोई अन्य पद है। अन्य पद प्रधान होने में क्या होता है, अन्य पद प्रधान समास होता है। तो आपने पद की प्रधानता के बारे में समझा कि नहीं समझा? पद की प्रधानता आखिर चिड़िया क्या है, आखिर वस्तु क्या है, आखिर चीज क्या है पद की प्रधानता। तो पद की प्रधानता बेटा होता है, पद की प्रधानता वहां पर होती है जहां एक चीज, स्क्रीनशॉट करिए फटाक से, जहां पर जो पद प्रधान हो वो अपनी जगह पर अपनी स्थिति को बनाए रखेगा और जो अप्रधान होगा वो उसी जगह पर बार बार बदलता रहेगा, उसको कहते हैं पद की प्रधानता। तो अगर कभी भी आपको कोई भी अगर उदाहरण मिल जाए तो आप उसमें कम से कम पद की प्रधानता तो ढूंढ ही सकते हैं। जब आपको कुछ समझ में ना आने लगे तो आप उसमें पद की प्रधानता समझ जाइए, और पद की प्रधानता समझेंगे तो आप <clears throat> मान लिया आपने समझ लिया प्रथम पद प्रधान समास है, और आप जानते हैं प्रथम पद प्रधान तो एक ही होता है, कौन सा, तो आप कहेंगे अव्ययी भाव समास, तो आप अनायास अव्ययी भाव समास सही आंसर लगा लेंगे। अरे समझे कि नहीं समझे? अब देखिए <clears throat> यहाँ तक की बातें बच्चे मैंने पूरी कर दी हैं, और कल से हम बात करेंगे अपने प्रथम समास जिसको आप कहते हैं अव्ययी भाव समास की। तो आज की क्लास को मैं यहीं पर ख़त्म करता हूँ, अगली क्लास में लेकर आऊँगा अव्ययी भाव समास में। आप लोग धीरे धीरे पढ़िए। मैं समास जो टॉपिक होता है कठिन कितना होता है मुझे अभी तक तो नहीं पता था, आप लोगों को कितना कठिन लगा इसका अंदाज़ा मुझे नहीं है, लेकिन अब जब मैं पढ़ा रहा हूँ तो आपको एक एक चीज़ क्लियर करते हुए और आपके जीवन में दोबारा ये टॉपिक कभी कठिनाई लेकर ना आए, ऐसी हम आशा करते हैं, ऐसे मेहनत करते हैं। और आप भी हमारे हौसला अफजाई करिए जिससे हम आपके लिए और भी ज़्यादा काम कर पाएँ। जय हिंद, जय।